नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। आज इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं bhima koregaon कमीशन की। पहले भी हमने चर्चा किया bhima koregaon case पे, आज हम फिर से एक रिकैप देखेंगे और जानेंगे एग्जैक्टली ये कहाँ पहुंचा है और इस तरह की जो कमीशन है वो कैसे काम कर पाती हैं। अगर आप इन वीडियोस के पीडीएफ चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं at the rate Kapil live पे, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएंगे। At the rate Kapil Sikka Twitter handle से भी आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। यूपीएससी की हमारी <clears throat> जो सेल है वो कल खत्म होने वाली है, दिवाली 30 कोड लगा के आप इसको ज़रूर परचेज कीजिए। UPSC, SSC, banking, state PCS जैसे टॉपिक्स प्लस यूपीएससी ऑप्शनल जैसे सब्जेक्ट्स आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो देखते हैं एग्जैक्टली न्यूज़ क्या है। देखो, bhima koregaon को लेके हमने एक पूरा जो हिस्टोरिकल डेवलपमेंट देखा है कि कैसे मराठा वर्सेस mahar community के बीच में एक लंबा क्राइसिस चलता आ रहा था। अब ये क्राइसिस जो है एक वायलेंस में कन्वर्ट हो गया। बात है 1 जुलाई 2018 की। अभी जो एक, एक जनवरी 2018 की, जो 1 जनवरी 2018 को वायलेंस हुई उसके लिए एक प्रॉपर कमीशन जो है वो महाराष्ट्र गवर्नमेंट को बनानी पड़ी। अब इसके लिए ये ग-, ये पैनल जो है अभी तक काम ज़रूर कर रहा था, लेकिन अब इस पैनल ने अपने काम को सस्पेंड कर दिया। पैनल ये कह रहा है कि हमारे पास ऑफिस का अभाव है, हम मु-, मुंबई में बैठ के हम यहाँ पे रिकॉर्डिंग्स नहीं कर सकते, इन्वेस्टिगेशंस नहीं कर सकते, स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो ऐसे में हमें जब तक एक प्रॉपर डेडिकेटेड स्पेस नहीं मिलेगा हम काम नहीं कर पाएंगे और इसके चलते इसको सस्पेंड कर दिया गया है। कमीशन की अगर हम हिस्ट्री देखें तो चौ-, अ, जनवरी, अ, फोर्थ 2018 में स्टेट गवर्नमेंट ने रिक्वेस्ट किया था chief justice of Bombay high court से कि वो नॉमिनेट करें सिटिंग जज को कमीशन ऑफ इंक्वायरी के लिए। लेकिन जैसे सुप्रीम कोर्ट के आप देखेंगे यहाँ पे, अ, लॉज हैं, जो नॉर्म्स हैं, वो ये कहते हैं कि यहाँ पर आप एक सिटिंग जज को नहीं बिठाएंगे। तो चीफ जस्टिस ने कन्वे किया कि देखो जजमेंट्स के अकॉर्डिंग सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल भी ये चीज़ अलाउ नहीं करेगा कि एक सिटिंग जज जो है वो इस तरह की इंक्वायरी कमीशन पे बैठे। हाँ, ज़रूर आप एक रिटायर्ड जज को यहाँ बिठा सकते हैं। तो इसके लिए चीफ जस्टिस ने 3 नाम जो है रिटायर्ड चीफ जस्टिस के हाई कोर्ट्स के वो फॉरवर्ड किए और उसमें से एक पर्सन जो है उनको फाइनली अपॉइंट किया गया। तो फाइनली ये हुआ कि रिटायर्ड चीफ जस्टिस हैं कलकत्ता हाई कोर्ट के जयनारायण पटेल और साथ में चीफ सेक्रेटरी महाराष्ट्र गवर्नमेंट के सुमित मलिक, इनको कमीशन का हेड बनाया गया और इंक्वायरीज इनको दे दी गई कि आप बैठ के इंक्वायरी कीजिए और कोरेगांव भीमा या bhima koregaon में जो भी इंसिडेंट हुआ था उसमें जो भी कल्प्रिट्स हैं, जो भी पूरी उसके पीछे के फैक्ट फाइंडिंग है वो करिए, इन्वेस्टिगेशन करिए और फिर एक हमें रिपोर्ट दीजिए। टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या-क्या दिया गया, कमीशन को क्या-क्या पावर्स दी गई। कमीशन से कहा गया कि आप कॉज को इंक्वायर कीजिए, कॉन्सिक्वेंसेस को इंक्वायर कीजिए, मतलब क्या रीजन था और इससे क्या कॉन्सिक्वेंसेस हुए, कौन-कौन से इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल इसमें डायरेक्टली इनडायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल हैं, साथ ही साथ इसकी प्लानिंग कैसे हुई, प्रिपेयर्डनेस कैसे हुई, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने कैसे इसमें रोल प्ले किया, पुलिस मशीनरी ने क्या लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखा या नहीं रखा, क्या स्टेप्स लिए गए ऐसे इंसिडेंट्स को वापस से होने के रोकने के लिए, मतलब पुलिस के आगे के लिए प्रिपेयर्ड है या नहीं है। साथ ही साथ इंफॉर्मेशन कमीशन को एक पावर दे दी गई कि आप किसी भी पर, पर्सन से इंफॉर्मेशन मांग सकते हैं, आप किसी भी बिल्डिंग में, आपके पास अथॉरिटी है, आप किसी बिल्डिंग में जाके इन्वेस्टिगेशंस कर सकते हैं, सीज कर सकते हैं book of accounts, documents. Commission को सिविल कोर्ट की पावर दे दी गई। इंपॉर्टेंट पावर्स है यहाँ पे देखिए, क्योंकि फैक्ट फाइंडिंग कमीशन है, उसको अपनी रिपोर्ट महाराष्ट्र गवर्नमेंट को सबमिट करनी है जिसपे maharashtra police एक्शन लेगी। तो सिविल कोर्ट की पावर्स दी गई और सबसे बड़ी बात है कि जो प्रोसीडिंग्स हैं वो एक जुडिशियल प्रोसीडिंग्स का नाम दिया गया, मतलब कमीशन जो भी काम करेगी वो जुडिशियल प्रोसीडिंग्स का ही पार्ट होगा। इंक्वायरी करेगी और फाइनली रिपोर्ट को सबमिट करेगी चार महीने में from the date of notifications. ठीक है, तो इसको चार महीने का समय दिया गया था, चार महीने में इसको रिपोर्ट अपनी सबमिट करनी थी, लेकिन अब लगभग दो तीन साल होने को आ रहे हैं, ये रिपोर्ट नहीं सबमिट कर पाई है। पहले कुछ टेक्निकल इशूज थे, टाइम से नोटिफिकेशन नहीं आया था, कमिटी जो है, कमीशन जो है वो काम नहीं कर पाई थी, स्टार्ट नहीं कर पाई थी, अपॉइंटमेंट्स ठीक से नहीं हो पाई थी, स्टाफ ठीक से नहीं मिला था। फिर अल्टीमेटली ये सब करते करते ऑलरेडी छः महीने निकल गए। फिर एक ऑफिस एलोकेट किया गया पुणे में उनको, वहाँ से उन्होंने काम करना स्टार्ट किया। फिर मुंबई में भी उनको कुछ इन्वेस्टिगेशंस करनी थी, तो मुंबई में वो एक मेक शिफ्ट ऑफिस में काम कर रहे थे। तो ये सब करके उसके जो टर्म को बार बार बढ़ाया गया और अप्रैल 2020 तक जो इसके टर्म को फाइनली रखा गया। सितंबर में तो काम ही करना स्टार्ट करी थी 2018 में, अप्रैल 2020 तक इसको अपनी रिपोर्ट सबमिट करनी थी। ये इसके फाइनल एक्सटेंशंस थे। लेकिन 2020 में कोविड आ गया और फिर जो इसकी पूरी वर्किंग है वो कुछ समय के लिए बंद कर दी गई। फाइनली जब इसने वर्क रिज्यूम किया भी अक्टूबर में, अगस्त 2021 के बाद से जब काम रिज्यूम किया, जब सितंबर अक्टूबर में दोबारा से hearing स्टार्ट की, तो अब वहाँ पे कमीशन को दिक्कत ये आ रही है कि उनके पास कोई ऑफिस नहीं है काम करने के लिए, वो मुंबई में कहाँ बैठ के काम करें, उनके कुछ काम मुंबई में, कुछ इन्वेस्टिगेशन उनको मुंबई में करनी है, उनके पास सुटेबल अकोमोडेशन नहीं है, इमरजेंसी बेसिस के लिए ऑफिस नहीं है। सो अल्टीमेटली इसके लिए वो कई बार महाराष्ट्र गवर्नमेंट को लिख चुके हैं और लास्ट में उन्होंने महाराष्ट्र गवर्नमेंट को तेईस अक्टूबर को यही कहा था कि अगर आप हमें कुछ भी प्रोवाइड नहीं करेंगे, आगे आप हमें लॉजिस्टिक्स प्रोवाइड नहीं करेंगे, ऑफिस प्रोवाइड नहीं करेंगे, अकोमोडेशन प्रोवाइड नहीं करेंगे, तो हम ये इंक्वायरी आगे नहीं ले जा पाएंगे। कोई रिप्लाई नहीं आया महाराष्ट्र गवर्नमेंट से, तो अल्टीमेटली यहाँ पे फिर कमीशन के हेड ने यही फाइनल डिसीजन लिया कि जब तक फर्दर गवर्नमेंट हमें प्रॉपर लॉजिस्टिक्स प्रोवाइड नहीं करती है, हम इस कमीशन को सस्पेंड कर रहे हैं। तो कमीशन जो है ये सस्पेंड हो गई है। तो देखिए तीन साल हो गए हैं, एक जस्टिस यहाँ से डिमांड की जा रही थी कि ये कमीशन आएगी, एक फेयर इंक्वायरी करेगी, फेयर मैटर को सुनेगी, इन्वेस्टिगेशन करेगी और स्टेट गवर्नमेंट को एक फाइनल रिपोर्ट सबमिट की करेगी, लेकिन वो अभी तक हो नहीं पाया। और तीन साल के बाद भी कमीशन का काम पूरा नहीं हो पा रहा है, कमीशन के पास लॉजिस्टिक्स नहीं है, ऑफिस नहीं है, मैन पावर नहीं है, इसलिए उसको अब अपने काम को सस्पेंड करना पड़ रहा है। तो यहाँ पे ये जो कमीशन है सस्पेंड हो गई है।
अब थोड़ा सा एक <clears throat> ब्रीफ देख भी लेते हैं कि क्या एग्जैक्टली इस केस में हुआ था, क्यों इस केस को एल्गार परिषद केस कहा भी जाता है, क्या हुआ था bhima koregaon में। तो bhima koregaon की अगर हम हिस्ट्री में चलें तो ये पुणे डिस्ट्रिक्ट में एक छोटा सा गांव है bhima koregaon. ये मराठा हिस्ट्री में काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कहा जाता है मराठाज और महर जाति के बीच में हमेशा से एक क्राइसिस थी। तो जब एंग्लो मराठा वॉर हुई, तो जो थर्ड एंग्लो मराठा वॉर थी, वहाँ पे जो ब्रिटिश आर्मी थी उसमें दलित जो है उनको इनकॉर्पोरेट कर लिया गया था और मराठास की वहाँ पे डिफीट हुई थी। और यहीं से जो मराठा रूल है वो ख़त्म हुआ था और वेस्टर्न इंडिया में ब्रिटिश रूल का एडवेंट हुआ था। अब इस विक्ट्री में बहुत ज़्यादा हाथ कहा जाता है दलित्स का रहा, क्योंकि दलित्स ने ब्रिटिश आर्मी को सपोर्ट किया और मराठा को डिफीट करने में हेल्प की। बदले में ब्रिटिशर्स खुश हुए। ब्रिटिशर्स ने इसी bhima koregaon गांव में एक विजय स्तंभ की स्थापना की। विजय विक्ट्री पिलर जो है इंस्टॉल किया गया ईस्ट इंडिया कंपनी ने in the memory of those who fought for them in the battle. 1927 में बी आर अंबेडकर ने वहां पे विजिट किया महार जातियों के लिए, महार लोगों के लिए वहां पे बात की कि हमारा भी इमेंसिपेशन होना नेसेसरी है। और तब से यहाँ पे हर फर्स्ट ऑफ जनवरी को हर साल की एक, एक मेमोरियल जो है वो इस मेमोरियल पे एक सेलिब्रेशन किया जाता है अपनी विक्ट्री अगेंस्ट द ऑपरेशन। ये विक्ट्री ऐसी थी कि ये कहते हैं कि भाई जो अपर कास्ट मराठाज हैं वो हमें काफ़ी लंबे समय से ऑपरेस कर रहे थे, उस ऑपरेशन के अगेंस्ट हम इसको सेरेमोनियल सेलिब्रेशन करने आते हैं। इस साल भी यही होना था। बात है 2018 की। 2018 में भी यहाँ पे जनवरी फर्स्ट को इन सब ने मिलना था। अब हुआ क्या, तीन चार दिन पहले की बात है, हम बात करें 25-26 दिसंबर 2017 की, तो एक एल्गार परिषद करके कोलिशन बना हुआ है। ये कोलिशन क्या है, लगभग 250 Dalit not profit, non for profit organisations ने मिलकर बनाया है और इन्होंने 200वीं एनिवर्सरी जो है सेलिब्रेट करनी थी। अब ये 200 जो एनिवर्सरी bhima koregaon बैटल की सेलिब्रेट होनी थी, इस इवेंट को कल्चरली प्लान किया गया था, परफॉर्मेंस और स्पीचेस प्लान की गई थी। लगभग 35,000 लोग यहाँ पे गैदर हुए, लेकिन इससे एक दो दिन पहले ही यहाँ पे क्राइसिस जो है शुरू हो गई। हुआ क्या, यहाँ पे गोविंद गोपाल मेहर का मेमोरियल है, वो डेसिक्रेटेड मिला, ठीक है, वो तोड़ फोड़ टूट फूट वहाँ पे हो गई थी और उसको लेके काफ़ी ज़्यादा वायलेंस जो है आपस में इश्यूज जो हैं स्टार्ट हो गए मराठास और महर के बीच में। अब अल्टीमेटली पुलिस ने जब उसका इन्वेस्टिगेशन किया तो पुलिस ने ये कहा कि जो एल्गार परिषद की कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें इस तरह के नारे लगाए गए थे, उसमें इस तरह की स्पीचेस दी गई थी जो सिडेट, जो जिसमें सिडिशन था, जिसमें इस तरह की वायलेंस को करने की बात की गई थी। और अल्टीमेटली पुणे पुलिस ने फर्दर कुछ लोगों को अरेस्ट करना शुरू किया। ये वायलेंस जो है बढ़ी आगे, एक क्राइसिस हुई, कुछ लोगों की डेथ हुई, किलिंग्स हुई, अल्टीमेटली कुछ दलित बॉयज़ यहाँ पे मार दिए गए। सो अल्टीमेटली ये जो पूरा इवेंट है, जो कल्चरल इवेंट होना था, एक वायलेंट इवेंट बन गया। इसके बाद 2 जनवरी से पुलिस ने एफआईआर फाइल करनी शुरू करी। अब एफआईआर पहले तो राइट विंग्स एक्टिविस्ट के अगेंस्ट फाइल की गई, फिर उसके बाद एल्गार परिषद के लोगों को अरेस्ट करना स्टार्ट किया। तो पहले तो यहाँ पे आप देखेंगे संभाजी भिड़े, मिलिंद एकबोटे, इनको अरेस्ट करने की बात की गई। इनके अगेंस्ट यहाँ पे जो है <clears throat> वायलेंस क्रिएट करने की बात की गई, तो इनके अगेंस्ट एफआईआर हुई, लेकिन अल्टीमेटली कुछ इनके अगेंस्ट एविडेंसेस नहीं मिले, क्लेम्स नहीं मिले। फिर उसके बाद अप्रैल से यहाँ पे जो पुलिस ने पूरा का पूरा जो इन्वेस्टिगेशन का रुख है वो कर दिया एल्गार परिषद की तरफ, और फिर एल्गार परिषद के लोगों के अगेंस्ट यहाँ पे एफ आई आर होने लगी। और उसमें आप देखेंगे जितने भी दलित एक्टिविस्ट थे, सुधीर धावले, ठीक है, शोमा सेन, रोना विल्सन, इनफैक्ट अभी आपको याद होंगे स्टैन स्वामी, इन सब लोगों को अरेस्ट किया गया। कहा गया ये सारे जो हैं वो कॉन्स्पिरेटर्स थे bhima koregaon में, इन्होंने वेपन स्मगल किए, इन्होंने माओइस्ट एक्टिविटीज़ में ये लोग इन्वॉल्व, और ये देश के अगेंस्ट एक वॉर वेज कर रहे हैं, ये प्लॉट भी कर रहे हैं पीएम को असेसिनेट करने का। तो इसके चलते पुलिस ने कुछ इंटेलेक्चुअल्स को भी, सुधा भारद्वाज, गौतम नवलखा, अरुण फेरेरा को भी अरेस्ट किया। वो अभी भी यूएपीए में जेल में अंडर ट्रायल्स हैं। तो ये तब से चलता आ रहा है और ये क्राइसिस बार बार आप देखेंगे न्यूज़पेपर में उठती रहती है bhima koregaon को लेके। अच्छा, अब यहाँ पे बात ये हो जाती है कि ऐसा कौन सा वो स्ट्रक्चर था जिसको लेके लड़ाई शुरू हो गई थी। तो एक वादू बुद्रुक करके जगह है वहाँ पे, वहाँ पे गोविंद माहर की समाधि है। गोविंद माहर जो बेसिकली कहा जाता है कि काफ़ी इनकी हिस्टोरिकल इंपॉर्टेंस रही है। पुलिस के रिकॉर्ड्स यही कहते हैं कि इनके बीच में पहले भी इश्यूज होते रहे हैं। अब जो मराठा रेजिडेंट्स हैं विलेज के, वो ये कहते हैं कि शिवालय देशमुख जो हैं उन्होंने छत्रपति शिवाजी के जो बेटे थे उनके लास्ट राइट्स को परफॉर्म किया था जब उन्हें मुगल एम्परर ने मार दिया था। जबकि महार लोग ये कहते हैं कि हम लोगों ने शिवालय देश, हम लोगों ने छत्रपति संभाजी महाराज को क्या का लास्ट दिनों में ध्यान रखा था और उनके लास्ट राइट्स परफॉर्म किए थे। तो एक हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंटेशन नहीं है दोनों के बीच में। अब वहाँ के जो महर दलित जाति है वो ये कहती है कि हमने शिवाजी महाराज के आगे के वंशज का ध्यान रखा, हमने उनकी अपब्रिंगिंग करी, हमने फाइनली उनके आखिरी दिनों में हम साथ रहे। जबकि देशमुख का कहना है कि हम उनके साथ रहे। तो ये जो हिस्टोरिकल डॉक्यूमेंट्स हैं, ये जो हिस्टोरिकल क्लेम्स हैं, वो दोनों ही साइड यहाँ पर क्लेम करते हैं वादू बुद्रुक में। और कुछ हिस्टोरिकल ट्रेसेस नहीं मिलते एग्जैक्टली, कहीं राइटिंग्स नहीं मिलती, कोई डॉक्यूमेंटेड एविडेंसेस नहीं है कि लास्ट राइट यहाँ पे उनके किसने किए थे। कुछ बुक कहती हैं कि गोविंद महार ने कंडक्ट किए थे last rite of Sambhaji Maharaj, Maratha से कि ऐसा कोई भी डॉक्यूमेंटेड एविडेंस नहीं है। तो उन्हीं उन्हीं गोविंद महार जी की एक समाधि यहाँ पे बनाई हुई है जिसके ऊपर ये पूरा वायलेंस भी ट्रिगर हुआ था, क्योंकि इसको तोड़ दिया गया था। बाद में इसको रिस्टोर कर दिया गया था, लेकिन अल्टीमेटली वो जो क्राइसिस है वो तब स्टार्ट हो गई और फिर से हमें कास्ट क्लैश जो है वो दिखने लगा, वायलेंस हमें दिखने लगी। तो यही सारा जो पूरा सिनेरियो था bhima koregaon का, और यही इसीलिए कमीशन फैक्ट फाइंडिंग के लिए, इन्वेस्टिगेशन के लिए। कमीशन अब सस्पेंड हो चुकी है, जब रिज्यूम होगी फाइनली अपने इन्वेस्टिगेशन पे पहुंचेगी और फिर एक रिपोर्ट गवर्नमेंट को सबमिट करेगी। आशा करता हूँ पूरा एक इशू आपको क्लियर हो गया होगा। मिलेंगे अगले सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.